कार्तिक शुक्ल पक्ष पंचमी षष्ठी का पंचांग सूर्योदय काल में पंचमी रहेगा और अगला सूर्योदय में सप्तमी आ जाएगा और षष्ठी तिथि बीच बीच में समाप्त हो जाएगा। षष्ठी तिथि का हान है, गौण है, गायब है, लुप्त है। तो दिन में सत्ताईस घंटे उनचास पल हो जाएगा और पंचमी तिथि आज चार आठ बजे के पंद्रह मिनट में सवा आठ बजे दिन में खत्म हो जाएगा पंचमी। उसके बाद षष्ठी तिथि आ जाएगा और षष्ठी तिथि भी सुबह पाँच चौवन पर समाप्त हो जाएगा। मैं सूर्योदय के पहले खत्म हो जाएगा, सूर्योदय सप्तमी तिथि आ जाएगा। मूल नक्षत्र का सत्ताईसवा दिन में दस बजे के चौंतीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद <clears throat> बनारस के अनुसार दस चौंतीस के बाद आपका सत्ताईसवा समाप्त हो जाता है। पंचम पटना में रह जाएगा दस तैंतालीस तक, नौ मिनट प्लस चलता है। सुकर्मा जोग रात के ग्यारह बजे तक रहेगा। सुकर्मा जोग अच्छा है, इसमें शुभ कर्म अच्छा कर्म करना चाहिए। जो बच्चे जन्म लेते हैं वो अच्छे कर्म करते हैं। सिद्धि जोग है <clears throat> तो सिद्धि जोग है चौबीसों घंटा रहेगा, यानी कि इसमें कोई भी काम करेंगे तो सिद्ध हो जाएगा। अच्छा जोग है, बढ़िया है, परंतु बाकी सब कुछ भी याद रखना आपको जरूरी है, क्योंकि तिथि हान है, लग्न नहीं है, शुक्रास्त है, इस इसलिए बहुत सारे शुभ काम नहीं होंगे। लाचारी में मजबूरी वाला कोई शुभ काम हो तो कर ले। त्रिंशति तीस थर्टीन आंग्लेय भाषा अनुसार न फसले ट्वेंटी वन तारीख इक्कीस एक विंशति। सूर्य के अनुसार द्वादशी बारह ट्वेल्व रात्रि एट आठ अष्टम। धनु राशि के चंद्रमा पूरा दिन पूरब दिशा में ही रहेगा, तो पूरब दिशा और उत्तर दिशा के यात्रा शुभकारी है और दिशा शूल भी नहीं है। छः छब्बीस प्रातः में सूर्योदय हो जाएगा और पाँच चौंतीस पर सूर्यास्त हो जाएगा शाम में गोधली बेरा। आज जैन धर्म के अनुसार, जैनियों के अनुसार ज्ञान पंचमी हो जाएगा। इसको सौभाग्य पंचमी भी कहते हैं, लाभ पंचमी भी कहेंगे, पांडव पंचमी भी कहेंगे। मैं बहुत सा इसका नाम है। <clears throat> कार्तिक शुक्ल पक्ष पंचमी कहिए, सब एक ही है। छवते खस्त्याम सूर्य खस्ते डाला छठ वर्तम। आज छठी छठी हो गया, माने कि इसको आज पहला अर्घ के नाम से भी हम लोग जानते हैं। शाम में सूर्यास्त के समय अर्घ दिया जाता है, सूर्य भगवान की पूजा की जाती है।
प्रतिहार खस्ती भी आज ही है, पंचमी तो हो गया, अब खस्ती भी आज हो जाएगा। स्कंद खस्ती भी आज ही होगा। सायंकालीन सूर्य अर्घ दानम भी होगा, अरुणोदय द्वितीय अर्घम। और फिर अगला सूर्योदय जो होगा, रात खत्म होगा तब सूर्योदय का अरुणोदय काल में अर्घ भी सूर्य भगवान को दूसरा अर्घ दिया जाएगा। उसका मंत्र है, यही सूर्य सहस्त्र रात्र तेज राशि जगतपते अनुकंप्यामा भगवत दिवाकर। एक दूसरा मंत्र है, नमस्तस्तु सूर्याय सहस्त्र भानवे नमस्तु ते वैश्वानर जात वेद से त्वमेव चार्घ प्रतिगृहण गृहण देवार्धि देव यान मनो नमस्ते। इत्यादि बहुत सारे मंत्र हैं। स्वार्थ सिद्धि जोग दस बजकर के उन्नीस, दस चौंतीस तक रहेगा और रवि जोग उसके बाद आ जाएगा, यानी कि सब मिला जुला के ठीक है। विशेष के लिए हमसे या कोई अपना पुरोहित से, अच्छे विद्वान से, ज्योतिषी से, पंचांग के कर्मकांडी लोग से जानकारी लें। मेरा कार्यक्रम ज़रूर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, एक ही बार किया जाता है, बार बार नहीं। शेयर तो हज़ारों बार कर सकते हैं, उसमें कोई प्रतिबंध नहीं है। सबों को दिखाइए, जानकारी दीजिए, प्रचार कीजिए, अच्छा रहेगा। और कुछ कहना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखे, कमेंट दिया हो तो उसको छू करके उसके बाद लिखने का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे में ऐसे भी सब प्राइस लाल रंग के होगा, उसको छू कर दीजिए, काला हो जाएगा। घंटी के चित्र आता है उसको भी छू दीजिए। ये पांच काम कर दिए, पच कल्याण आपका भी और मेरा भी। जय हिंद, जय भारत।